गुड मॉर्निंग। आज मैं आपको कक्षा दो का हिंदी विषय पढ़ाने जा रही हूँ। तो हिंदी विषय में आज हमारे आगे का पाठ बारह जो है, उसमें आगे बाकी है, वो मैं आपको आज पढ़ाऊँगी। तो तेंदुए की खबर क्या है? तेंदुए की खबर। बा, मुंबई बारह मार्च, ये घटना घटी हुई थी। तेंदुए की खबर जो है, ये घटना हमको घटी हुई इस पे बताई गई है। और कहाँ पे घटी है ये? मुंबई में घटी है और बारह मार्च को घटी है। किस दिन घटी है? मुंबई में बारह मार्च को घटी है। तो देखो, मंगलवार की सुबह तेंदुए का एक बच्चा बस में पहुँच गया था। क्या था? मंगलवार की सुबह तेंदुए का बच्चा एक बस में पहुँच गया था। इससे पहले कि तेंदुआ तेंदुआ का बच्चा बस में चढ़ता चा, बस में चढ़ता चालक डर कर भाग गया। क्या है? तेंदुए से बस बस में तेंदुए का बच्चा बस में चढ़ता चढ़ता चालक डर कर भाग गया था। देखते ही देखते लोगों की अच्छी खासी भीड़ जमा हो गई। क्या हुई? देखते ही देखते लोगों की अच्छी खासी भीड़ जमा हो गई। इनमें से कुछ लोग तो अपने बचाव के लिए कुल्हाड़ी और लाठी भी लेकर आए थे। क्या है? इनमें से कुछ लोग तो अपने बचाव के लिए कुल्हाड़ी और लाठी लेकर भी आए थे। भीड़ और शोरगुल में, शोरगुल से घबराकर चार महीने का वह तेंदुए का बच्चा बस के नीचे छुप गया। क्या है? भीड़ और शोरगुल में घबराकर चार महीने का बच्चा वह तेंदुए के बस के नीचे छुप गया था। ये घटना कहाँ हुई थी? मुंबई में 12 मार्च और मंगलवार की सुबह में हुई थी। फिर देखो, नौ बजे जाकर पुलिस, फायर ब्रिगेडर और बोरीवाली पार्क के जानवरों के डॉक्टर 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 रणधीर बर, बरहट्टे उस जगह पहुँचे। क्या है? नौ बज नौ बजे नौ बजे जाकर पुलिस, फायर ब्रिगेडर और बोरीवाली पार्क के जानवरों के जो डॉक्टर थे रणधीर बरहट्टे उस जगह पर पहुँचे। सभी ने मिलकर उसे बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, पर वह टस से मस न हुआ। क्या हुआ? सभी ने पहुंचकर उसको बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, पर वो टस से मस न हुआ। हार कर डॉक्टर बरहटे ने बेहोशी की दवा में सुई सुई तैयार की और एक लंबे पाइप से फूंक कर तेंदुए के बच्चे को लगाई। क्या है? हार कर जो डॉक्टर बरहट्टे थे उन्हें बेहोशी की दवाई, दवा की सुई तैयार की और एक लंबे पाइप से फूंक कर तेंदुए के बच्चे को लगाई। बेहोश होने के बाद उसे बोरे में लपेटकर जीप में बोरीवाली पार्क ले ले जाया गया। आँख खुलने पर उसने अपने आप को एक पिंजरे में पाया। तो बच्चों, ये घटना घटी तेंदुए की खबर, यानी ये 12 मार्च, सॉरी 12 मार्च मुंबई में ये घटना घटी थी। और किस दिन घटी थी? मंगलवार को घटी थी। तो इस, इस तरह से एक तेंदुए का बच्चा था जो जंगल में जंगल से निकलकर बाहर आ गया। और कितने महीने का था? सिर्फ चार महीने का था। कितने महीने का था? सिर्फ चार महीने का था। तो वो इस तरह से बाहर निकल आया और सब अपनी कुल्हाड़ी लाठी लेकर उसको मारने चले आए, पर वह बस के नीचे छुप गया था। जो वहाँ पे पुलिस, फायर ब्रिगेडर और बोरीवाली के डॉक्टर, जो जानवरों के डॉक्टर थे वो भी आए। सब मिलकर उसे निकालने की कोशिश की, पर वह टस से मस न हुआ। टस से मस होना यानी थोड़ा भी हिला ढुला नहीं। फिर हार कर डॉक्टर बरहडे ने बेहोशी की दवा तैयार की और उसको लंबे पाइप से बेहोशी का इंजेक्शन दिया और उसे बोरे में लिपट कर जीप में बोरीवाली पार्क में ले गए और आंखें खुली तब उसने अपने आप को एक पिंजरे में पाया। इस तरह से ये तेंदुए की खबर का पाठ है। अब यहाँ देखो खबर खबर की बात, इसका स्वाध्याय हम देखेंगे खबर की बात। तो क है, क्या तुम बता सकते हो कि यह घटना किस जगह घटी थी? तो यह घटना किस जगह घटी थी? मुंबई में। कहाँ घटी थी? मुंबई में घटी थी। घटना किस दिन घटी थी? तो घटना किस दिन घटी थी? मंगलवार को। किस दिन घटी थी? मंगलवार को। उस दिन क्या तारीख थी? तो उस दिन तारीख क्या थी? बारह मार्च। क्या थी? बारह मार्च। अब ख है, तुमने तेंदुए के बच्चे की हर खबर, यह खबर पढ़ी, तुम्हारे घर आड़ोस पड़ोस या स्कूल के आने वाले कुछ अखबारों के नाम पता करो और लिखो। क्या है? तुमने तेंदुए के बच्चे की यह खबर पढ़ी, तुम्हारे घर आस पड़ोस या स्कूल से आने वाले कुछ अखबारों के नाम पता करो और लिखो। तो देखो इसमें क्या है, अखबारों के नाम हमको लिखना है। तो नव भारत टाइम्स क्या है? नव भारत टाइम्स, हिंदुस्तान टाइम्स, और अपने यहाँ पे क्या आता है? दिव्य भास्कर, गुजरात समाचार और दैनिक भास्कर। क्या है ये सब हमारे क्या है, जो समाचार पत्र आते हैं उनके नाम है। तो आप इसमें से ये नाम चुन के लिख सकते हैं। अब देखो बस तक कैसे पहुंचा, बस तक कैसे पहुंचा। तो देखो तुम्हारे विचार से यह तेंदुए का बच्चा बस के, बस कहाँ से, बस बस के पास कहाँ से पहुंच गया? तुम्हारे विचार से यह तेंदुआ बस के पास कहाँ से पहुंच गया? तो देखो जंगल में खेल रहा था। क्या है, तेंदुए का बच्चा जंगल में खेल रहा था और खेलते खेलते वह गलती से पहुंच गया, बस के नीचे छुप गया। क्या है, जब वह जंगल में खेल रहा था और गलती से वह जंगल के बाहर निकल गया और वह चारों तरफ से भीड़ देखी तो उसने बस के नीचे छुप गया। क्या हुआ, बस के नीचे छुप गया। कुछ लोग लाठी और कुल्हाड़ी लेकर क्यों पहुंच गए? तुम तो, तुम होते तो क्या करते? तो कुछ लोग कुल्हाड़ी लेकर पहुंचे अपने बचाव के लिए। लोग क्यों कुल्हाड़ी और लाठी लेकर लोग क्यों पहुंचे? उसको मारने के लिए भी पहुंचे और अपने बचाव के लिए भी पहुंचे थे। तो कुल्हाड़ी और लाठी लेकर वे लोग पहुंच गए। फिर क्या तुम, तुम होते तो क्या करते? तो क्या करते? शायद अपने प्राण को रक्षा के लिए यही करते। क्या है, हम भी अपनी प्राण की रक्षा के लिए यही करते। अब आगे जो है अखबारों के लिए, तो अखबारों के लिए करना है तो क, क्या तुम अपनी कक्षा या घर की किसी एक घटना किसी क, क्या तुम अपनी कक्षा या घर की किसी घटना को एक खबर की तरह समाचार पत्र लिए लिख सकते हो? तो जगह, दिन, तारीख लिखना मत भूलना। तो एक घटना हमको यहाँ पे लिखनी पड़ेगी बच्चों, तो उस घटना को मैं आपको समझाऊंगी। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है? जगह, दिन, तारीख लिखना मत भूलना। यह घटना कुछ भी हो सकती है, जैसे किसने किसी किसी से की लड़ाई। खोज, दूसरा है, खोज खोज कर मैं तो हारी चीज हो गई गुम। तो घर में शादी, वाह भाई वाह, कौन हारा कौन जीता। तो देखो मैं कौन सा कराऊंगी आपको, एक आपको करना है, खोज खोज कर मैं तो हारी चीज हो गई गुम। तो देखो अब मैं आपको ये चीज़ के बारे में बताऊंगी। ये दिल्ली की घटना है। तो दिल्ली में दिल्ली में एक घटना हुई थी, वो 21 फरवरी को हुई थी। कब हुई थी? देखो यहाँ पे क्या लिखा है, जगह, दिन और तारीख। तो देखो यहाँ पे हम लिखेंगे दिल्ली, जगह यानी दिल्ली, और दिन कौन सा करेंगे, मंगलवार, और घटना तारीख किस, 21 फरवरी को हुई थी। क्या हुआ था? 21 फरवरी को। तो आज हमारे घर में माताजी को सोने का हार आ, माता आज हमारे घर में सो माता जी को सोने का हार पहनाया था। क्या है? आज हमारे घर में माता जी को सोने का हार पहनाया था। माता जी इसके लिए मुझे दोषी ठहराने लगी। देखो हमारे घर में माता जी को क्या है, आज हमारे घर में क्या है, माता जी के सोने का हार खो गया है। क्या है? माता जी के सोने का हार खो गया है। इस घटना पे हम चर्चा करेंगे। माता जी उसके लिए मुझे दोषी ठहराया। क्या है? माता जी ने जो सोने का हार खो गया उसके लिए किसको दोषी ठहराया? मुझे दोषी ठहराया, क्योंकि कल मेरी जिद्दी करने पर उन्हें उन्होंने मुझे कुछ देर पहनने को दे दिया था। क्या है? कल मुझे मैंने थोड़ी उनके पास जिद्दी करी कि मुझे माताजी का सोने का हार पहनना है, तो मेरे जिद्दी करने पर उन्होंने मुझे कुछ देर के लिए दे दिया था। उन्हें लगा मैंने हार खो दिया। क्या है? उन्होंने उनको क्या लगा? मैंने हार खो दिया, पर मुझे याद था कि मैंने माताजी को हार लौटा दिया था। क्या है? पर मुझे याद था कि मैंने माताजी को हार लौटा दिया है। माताजी यह बात नहीं मान मान रही थी। क्या माताजी यह बात नहीं मान रही थी? हमने सारे घर हमने सारे घर हमने सारे घर में देखा, मुझे हार मिला नहीं। मैंने पूरा घर छान मारा पर मुझे हार दिखा नहीं। इस कारण मुझे सबसे डांट खानी पड़ी। क्या? इस कारण मुझे सबसे डांट खानी पड़ी। थोड़ी देर बाद हमारी काम वाली बाई I. क्या है? थोड़ी देर बाद हमारी काम वाली बाई I और उसने बताया कि ये हार बची हुई दाल दाल में पड़ा था। क्या था? उसने बताया कि जो जो दाल बच गई थी उसमें ये हार मुझे मिला पड़ा था। फिर क्या था? पिताजी ने माताजी को डा आड़े हाथों लिया। पिताजी ने माताजी को आड़े हाथों लिया, यानी कि उनको खरी खोटी सुनाई। तो पिताजी ने माताजी को बहुत डांटा और खूब डांटा और माताजी ने मुझसे माफ़ी मांगी। इस तरह से यह घटना घटी थी। तो बच्चों, इस तरह से मैंने आपको ये घटना लिखाई है।
इस तरह से ये घटना आपको मैंने समझाई है। तो इस तरह से आपको इन चारों में से कोई भी एक घटना आपको लिखनी है। अब प्रश्न नंबर ख, प्रश्न नंबर ख दिया है, यहाँ नीचे बाघ का चित्र दिया गया है। तुम भी तुम भी अपने पसंद का कोई जानवर बनाकर उनमें उनमें इसी तरह की डिजाइन बनाओ और रंग भरो। तो आप भी इस तरह का, मैंने देखो यहाँ पे वाघ किताब में बनाया गया है, तो आप इस तरह का कोई भी जानवर बना के अपनी किताब में लगा सकते हैं और उसमें रंग भी भरना है। अब देखो वाघ का बच्चा, तो रास्ता पक्का हो या कच्चा, चलता उस पर बाघ का बच्चा। तो यहाँ पे देखो रास्ता पक्का हो या कच्चा हो तो उस पे क्या है, बाघ का बच्चा चलता है। बाघ के बच्चे को रास्ते कच्चे और पक्के का पता नहीं चलता है तो वह चलता रहता है। कभी उछलता कभी कूदता, धूम मचाता बाघ का बच्चा। कभी तो वो उछलता है और कभी धूम मचाता है, तो वो क्या है, बाघ का बच्चा। बाल पूंछ के बा, बाल पूंछ के और मूछ के लहराता है बाघ का बच्चा। बाल मूछ के और पूंछ के लहराता है बाघ का बच्चा। फिर पंजे अपने कहीं उड़ाता, पंजे अपने कहीं अड़ाता, सुस्ता है बाघ का बच्चा। पंजे अपने कहीं भी उड़ाता है और मटक मटक के बाघ का बच्चा चलता है। माँ जब चलती वह चल पड़ता, कभी कहीं गिर पड़ता। बाल पूंछ के और मूछ के लहराता है बाघ का बच्चा। तो क्या है, बाल पूंछ के और मूछ के बाघ लहराता है बाघ का बच्चा। पंजे अपने कहीं अड़ाता, सुस्ता है बाघ का बच्चा। तो पंजे अपने कहीं भी अड़ा देता और बाघ का बच्चा सुस्ता है। माँ जब चलती वह चलता चल पड़ता, माँ जब चलती वह चल पड़ता, कभी कहीं वह गिर पड़ता। क्या है, माँ जब चलती वह चल पड़ता, कभी कहीं गिर पड़ता। तो क्या है, बाघ का बच्चा माँ जब चलती है तब वह चल पड़ता है और कभी कहीं भी गिर पड़ता है। पानी में भी उछल तैर कर चलता जाता बाघ का बच्चा। पानी में भी उछलता तैरता है और चलता जाता बाघ का बच्चा है। बड़ा बहादुर बाघ का बच्चा, घबराता ना बाघ का बच्चा। क्या है, बड़ा बहादुर बाघ का बच्चा है और वो कभी घबराता नहीं है। घूम घूम कर दूर दूर तक हो आता है बाघ का बच्चा। घूम घूम कर दूर दूर तक हो आता है, यानी वो बाघ का बच्चा बहुत दूर दूर तक घूम जा है। पे, पेट पेट पीठ पर भूरी काली, धीरे धारी धारी बड़ी निराली। पेट पीठ पर भूरी काली थी और धारी धारी उसकी जो बड़ी है वो निराली है। काली धारियां हैं, भूरी धारियां हैं, तो कितना मस्त ये बाघ का बच्चा लग रहा है। चलता आता चलता आता घुर्राता बाघ का बच्चा। क्या है, चलता आता चलता आता घुर्राता है बाघ का बच्चा। तो इसमें क्या है, ये बाघ का बच्चा चलता रहता है और घुर्राता रहता है। तो बच्चों देखो, हमको बाघ के बच्चे के बारे में ये कविता दी थी। तो बच्चों आज मैंने आपको पाठ बारह कंप्लीट करा दिया है, आगे के वीडियो में आगे कराऊंगी, ठीक है बच्चों। तो आज आपको मैंने पाठ बारह पूरा करा दिया है, तो वो आपको अपनी किताब के अंदर भरना है। तो आज के लिए मैं आपको इतना ही कराऊंगी, आगे के वीडियो में आगे कराऊंगी, ठीक है बच्चों। Thank you.